3,5,000 रुपे की स्पेलिंग क्या होती है और 3,5,000 रुपे को चेक पर लिखने का सईब तरीका क्या होता है ये हम आज इस वीडियो में सीखेंगे 3,5,000 रुपे को इंगलिश में हम 3,5,000 रुपीज कहते हैं और अगर हम अकाउंट पे चेक देना चाते हैं तो चेक के सबसे उपर कॉर्णर में हम अकाउंट पे ओनली लिखेंगे फिर जहाँ पर पी ABC नेम लिखा हुआ है बहाँ पर आप उस परसन या कंपनी का नेम लिखे जिसे आप चेक दे रहे हैं नीचे आप लिखेंगे 3,5,000 रुपीज और इसकी स्पेलिंग होती है और उसके नीचे 3,5,000 रुपे मातर लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप हिंदी या इंग्लिश किसी एक भाशा में ही चेक भरे और आइट हैंड साइड में जो बोक्स दिया हुआ है उसमें 3,5,000 रुपे को अंको में लिखना है जिसके लिखने का तरीका है 3,0,5 फिर 3 बार आपको 0 लगानी है और नीचे जहां आपका नाम लिखा ह वहां उस नाम से उपर आपको अपने सिगनेचर करने होते हैं ऐसे ही और वीडियोस देखते रहने के लिए हमारी चैनल को सिब्सक्राइब करें अगर आपको हमारा परयास पसंद आया है तो हमारी वीडियोस को लाइक करें आपके लाइक हमारे लिए बहुत माइने रखते झाल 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 झाल